हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपकेसाद शेर करेंगी मेरे सासुमा की स्पेशल चत्नी जो है टमेटा की चत्नी और इक खाने में बहुत टेश्टी लगती है तो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करती हुआ तो इसके लिए मैंने लिया है टामाटर तो यहाँ पे 12 टामाटर है मिडियम साइस के अब अपनी हिसाब से कितने पी टामाटर ले सकते हैं और साथ मैंने लिया लसुन, अद्रक और मिर्ची आप तीखे के हिसाब से मिर्चे ले सकते हैं तो मैंने दो मिर्च लिया है क्योंकि मैं बाद में लाल मिर्च का पौडर भी यूज़ करने वाली हूँ तो मैंने टमाटर अभी काट लूँगी, तो मैंने टमाटर काट लिया है, इसे रफली काटने है कैसे भी, और इसके साथ जो लसुन, मिर्चुर, अद्रक है उसे डाल देना है, और फिर इसे ग्राइंडर में पीस देना है, तो आप अपनी हिसाब से तीखा ले सकते हैं, तो मैंने इसमें जीरा, राई और अखा मेथी लिया है, जिसे हम पचफोरन पर बोलते हैं, जो पाच मसाले रहते हैं, तो लिया है मैंने, और इसे अभी अच्छी से पहले फ्राय कर लेंगे, जो पचफोरन है, अब इसमें जो पेश्ट तयार किया हूँ है, और इसे फिर चलाएंगे, तेज आज पर, तो मैंने इसमें ब्रेडी कर दिया था, पीसके, अभी मेरी सासुमों में बना रही है, तो इसे तेज आज पर अभी पकाना है, और इसे आप थोड़ा चलाते भी रहे हैं, और इसमें मैंने फरी भी डाली, जो आम की फरी रहती है, जिसे खटा और चाहिए तो आप थोड़ा इमली भी डाल सकते हो, ने तो इसे स्किब भी कर सकते हो, तो अगर आपको इमल जाए तो डाल दीजी, ने तो आमचुर पाउडर डाल दीजी, अगर नहीं डालना है, तो मैंने इसे यूज किये, और इसमें भी लाल मिर्ज का पाउडर डाला और इस सब मिलाना है, इसा कलर देखी कितना अच्छा है, टामाटर को जो हम पकाते तो उसका कलर और निखर क्या आता है, अभी इसमें गरम मसला डाला हुआ है, इसे तेज आज पर अच्छी तरह से भूनना है, और इसमें भी उन्होंनी गूट डाले, जो नॉर्मल गूट रहता है हो है, अब साथ में गूट भी डाला है चीनी अब अपनी हिसाब से आपको जितना मीठा चाहिए आप उतना मीठा बना सकते हो, कम मीठा या ज्यादा मीठा आपने हिसाब से बना सकते हैं तो उसके हिसाब से आप गोड़ शक्कर डालिए अगर आप से गोड़ डालना चाहते हैं तो गोड़ भी डाल सकते हैं और अगर आपको गोड़ नहीं डालना है इसे आप शक्कर डाना तो आप शक्कर भी डाल सकते ह अब इसे अच्छे से मिलाना है, आज तेजी रखना है, तो देखिए पकरा इत्म अच्छी तरह से, वो थोड़ा उसमें नमक डालना है, ज्यादा नहीं, थोड़ा सबस, आदा चम्मच, वो इसे फिर अच्छे से वापस मिलाईए, इसा कलर देखी बहुत ही प्यारा है, अगर आप नॉर्मल जो तीखी चटनी भी आप पीस के, और उसे तवे पर अगर फ्राय करो कि तो भी उसका कलर बहुत अच्छी तरह से नहीं खड़ता है, और इसमें जो मिक्सर के वाटी में जो लगा था, टमाटर प्यूरे तो उसे प अपर अच्छा बनाती है चटनी, मुझे भूबत पसंद है, हमारे घरमी सभी को बहुत पसंद है, और इसमें मेनी छोटा ग्लास एक कप पानी और डाले, यानि मेरी सासुम अबने एक कप पानी और डाले और इसे अभी 10 मिट तक पकाना है, बस अब इसमें कुछ नहीं मिल बस अब इसे ढख देजिए तो देखिए मैंने धकन खोलके वापस दस मिट के बाद चेक किया है तो इसे रोटी के साथ खाना है तो यह देखिए थोड़ा गाड़ा हो गया है तो अभी मैं इसे बंद कर दूँगी क्योंकि थोड़ा ठंडा गाने के बाद और गाड़ा हो जाता है तो यह टेमेटो की चट्नी तयार है इसका टेश्ट बहुत अच्छा है बहुत अब जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे प्लीस कमेंड में बताए आपको कैसा लगा और प अच्छा लगता है बहुत यम्मी लगता है इसे आप रोटी के साथ खाई ये ब्रेट के साथ खाई है समूसे के साथ खाई वड़े के साथ खाई ये बहुत टेश्टी लगता है आपको बहुत पसंदेगा आप जरूर ट्राइ कीजिए तो यह मेरी ती सासु मॉम की प्रेशन रेसिपी